नमस्कार, One India में आपका स्वागत है मेरा नाम अविनाश है RCB और मुंबा इंडियन्स के बीच IPL का अर्टालिसवा मुकाबला खेला जाएगा इस मैच में दोनों टीमें जीत के इरादे से मैदान पे उतरने वाली है मुंबा इंडियन्स और RCB का ये मुकाबला अबुधाबी के शेख जायद स्टेडियम में खेला जाएगा आपको बता दे हैं रोहित शर्मा और विराट कोहली की टीमें आमने सामने होंगी भारत के दो दिगज खिलाणियों की टीमें आपस में टकराने वाली हैं और ये मैच दिल्चस्प होगा पिछली बार जब दोनों टीमें आपस में भीड़ी थी तो मुंबा इंडियन्स को RCB ने मैच में पटका था सुपर ओवर में एवी डिविलेर्स और विराट कोहली ने टीम को जीत दिलाई थी जबकि नबदीप सैनी की शांदार गेंदबाजी ने टीम की जीत में एहम भूमी का निभाई थी ऐसे में मुंबा इंडियन्स के पास इस मैच में बदला लेने का सुनहरा मौका है वैसे भी जो टीम ये मुकाबला जीतेगी वो प्ले ओफ में जगह बना लेगी चाहे वो मुंबाई जीते या फिर बैंगलोर की टीम आपको बदा दे मुंबाई को पिछले मैच में राजस्थान रोयल से आठ विक्टों से हार का सामना करना पड़ा था इस समय मुंबाई इंडियंस के 14 अंख है वहीं विराट कोहली के अगवाई वाली RCB के भी 14 अंख है विराट कोहली की टीम को चने सुपर किंग्स के सामने हार का सामना करना पड़ा था इसलिए जो भी टीमी इस मुकाबले में जीत दर्ज करेगी वो प्लेओफ में जगह सुरक्षित कर लेगी रोहित की फिटनेस चिंता का सबब बना हुआ है रोहित इस समय हैमिस्ट्रिंग की इंजरी से जूज रहे हैं और दो मुकाबला वो पिछला नहीं खेल पाए थे मुंबा इंडेस के कप्तान ने सोमवार को नेट्स पर अभियास जरूर किया है संयोग से इसी दिन उन्हें अस्ट्रेलिया दोरे के लिए टीम में नहीं जगह मिली आरसिबी की तरफ से विराट कोहली ने सबसे ज़्यादा 415 रन बनाए हैं और अपनी शांदार फॉर्म को वो जारी रखना चाहेंगे जबकि ओपनर बलेबाज आरौन फिंच ने अब तक ट्रोर्णामेंट में 236 रन बनाए हैं वहीं देबदत पडिकल के नाम इस ट्रोर्णामेंट में अब तक 343 रन दर्ज है जबकि विस्फूटक बलेबाज एवी डिविलियर्स के नाम 324 रंदर्ज है और एवी डिविलियर्स अपनी शांदार फॉर्म को बरकरार रखना चाहेंगे अगर RCB के टॉप ओडर के सभी बलेबाज योगदान देते हैं तो फिर मुंबई इंडियन्स की टीम को परिशानी जिलनी पड़ सकती है RCB की टीम के लिए बूरी ख़बर है नबदीप सैनी के चोटिल होने के कारण गेंदवाजी विवाग को लेकर सभी को परिशानी है सैनी के मुंबई के खिलाफ मैच में खिलने को लेकर इस समय इस्थिती पूरी तरह से सपच्ट नहीं है अगर वो नहीं खेलते हैं तो क्रिस मौरिस या फिर मुहमा सिराग या फिर इसुरू उडाना की जिमेदारी बढ़ जाएगी बेरहाल मैं आपको बताता हूँ दोनों टीमों की संभावी प्लेइंग लेवन के बारे में सबसे पहले मुंबई इंडियन्स की प्लेइंग लेवन रोहिच शर्मा अगर फिट हुए तो उनको मौका मिल सकता है वहीं RCB की टीम देबदत पडिकल, आरण फिंच, विराट कोहली, एवी डिवलियर्स, शीबन दुबे, गुरकिराज सिंग्मान, इसुरू उडाना, क्रीस मौरिस, यजवेंदर चहल, वाशिंग इटन सुंदर, उमेश यादव याफिर, मौहमस सिराज इस खबर में बस इतना ही, तमाम अपडेट्स के लिए बने रहिए, वन इंडिया के साथ